जय हिंद सभी सैनिकों तथा भूतपूर्व सैनिकों का स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल में। इस वक्त की कुछ महत्वपूर्ण सैनिक समाचार है जो मैं आपको देना चाहूँगा। जैसे कि सरकार ने एक सर्विसमैन के खिलाफ केस को विड्रॉ किया, एनएच टोल पर भूतपूर्व सैनिकों को छूट देने पर विचार, पीसीडीए का सैनिकों के हित में बहुत बड़ा कदम तथा आज टाइम एक्सटेंशन पर सरकार की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में। सारी खबरों को बताएंगे विस्तार से, बने रहे आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक। यदि फर्स्ट टाइम चैनल पर हैं तो इसे सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। सबसे पहले खबरों को विस्तार से बताता हूं कि सरकार ने जितने भी केस थे इन एक्स सर्विसमैन के अगेंस्ट में उसे विड्रॉ कर दिया है। सरकार ने बताया है कि कुल साठ केस थे, साठों केसों को सरकार ने विड्रॉ कर दिया है। जो pension से संबंधित केस थे उसे सरकार ने विड्रॉ कर दिया है। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत खुशी की बात है भूतपूर्व सैनिकों के लिए कि सरकार ने इसे विड्रॉ कर दिया है। रक्षा मंत्री ने इसकी सूचना दी है। अब अगली खबर की बात करें तो एनएच टोल पर पूर्व सैनिकों को छूट देने पर विचार करें गडकरी। अभी तक जो भी जिनको भी छूट देने की बात कही गई है उसमें आर्मी के सबसे ऊंचे ऊंचे रैंक के ऑफिसर है, जहाँ जैसे chief of the army staff तथा आर्मी कमांडर। नीचे वाले लोगों को छूट देने पर जल्द ही विचार किया जाएगा, जैसा गडकरी साहब ने बताया है। अगली खबर मैं आपको बता दूं कि पीसीडीए ने एक एपीआई इंटीग्रेशन साइन किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। जिन स्पर्श पेंशनर्स का अकाउंट एसबीआई में है वो अपने एसबीआई के किसी भी ब्रांच में जाकर अपना लाइफ सर्टिफिकेट दे सकते हैं तथा उनका लाइफ सर्टिफिकेट एपीआई के जरिए तुरंत ही पीसीडीए तक पहुंच जाएगा। अब उन्हें ज़्यादा भाग दौड़ करने की कोई आवश्यकता नहीं है, इसे उन्हें काफ़ी राहत मिलेगी। अगली खबर की मैं बात करूं तो आज 9 जनवरी है और आज सुप्रीम कोर्ट में सरकार के द्वारा मांगे गए टाइम एक्सटेंशन पर सुनवाई होनी है। इसमें पलड़ा दोनों का बराबर लग रहा है। मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि दोपहर के बाद इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। मिलेंगे दूसरी वीडियो में। जय।